असलाम अलेकुम मेरे अजीज हमवत्तों, मेरा नाम है साथ और आज हम लोग बात करेंगे स्टेटलाइट्स के बारे में इंसान को स्पेस में जाने का काफी ज्यादा शौक है, वो चाहता है कि वो डिफरेंट प्लैनेट्स पर जाए, वहाँ पर डिफरेंट चीज़ एक्स्प्लोर करें, और वहाँ पर कोई ना कोई जिन्दगी है, उसे एक्स्प्लोर कर सकें, ये तो अब तक एक मिस्ट्री है, अगर मुझे शौक है टेक वीडियो बनाने का, तो अगर अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा, मेरी चैनल को नीचे रेड कलर का बटन सब्सक्राइब का, उसको दबा कर सब्सक्राइब कर ले, साथ में स्टेलाइट जो है, वो कोई एक ऐसी टेकनलोजी नहीं है, जो कोई और कर्टी ना बना सके, कोई किसी और ने ना बनाई हो, यह एक स्टेलाइट है, जो काफी ज़्यादा मुल्क अब तक बना चुके है, मगर में बाद यह देखने वाली है, अगर एक पॉजिटिवली हलाद आपके सामने है, कुछ इतने अच्छे नहीं थे, इसलिए काम थोड़ा सा स्लो हो गया, मगर अब यह पिछले तीन-चार सालों के अंदर इस काम में फिर से तेजी आई है, और पाकिस्तान का जो कमिशन स्पेस रिसर्च पार्कों के नाम से, उन्होंने फिर से रिसर् के अंदर ऐसे टॉप टू सिटी मजोद हैं, जो सबसे ज़यदा पूरी दुनिया के अंदर, इसी चीज़ को रिसर्च करने के बारे में, जानने के बारे में, पाकिस्तान ने अपनी सैटलाइट बनाई है, यह सैटलाइट किसी को ट्रैक करने है, या कोई GPRS सिस्टम या कि इसमें काम नहीं आती, यह एक छोटी सैटलाइट होती है, जो के तकरीबन 286 kg की है, और इसका काम बिसिकली यह है कि यह इन्वार्मेंटल चेंजिस को डिटेक्ट करती है, जो आपे गलेशियर मैल्ट हो रहे हों, उनकी डिटेक्शन करती है, कि वो किस रेट पर मैल्ट हो हैं, यहाँ पर देखती है कि agriculture distribution किस तरह है, कहाँ पर minerals मजूद है, कहाँ पर dams बन सकते हैं, कहाँ पर rivers की potential है, वो मजूद है, इस तरह के different atmosphere, environmental जो चीज़ें हैं, उनको देखने के लिए यह satellite वो बिल्ट की गई है, और इस satellite से आप different changes, environmental changes को study करने में जो आपको जो बात यह कि यह सारी satellite जो है, पाकिस्तन ने पुने resources बनाई है, अपने जो कम budget में रहे के एक अच्छी satellite बना ली है, तो यह चीज़ काफी ज्यादा appreciate करने वाली बात है, कि Pakistan के जो space scientists हैं, इनके अंदर भी काफी ज्यादा potential मजूद है, जो कि थोड़े से budget के अंदर एक बहु अगर मैं आप लोगों को एक rumor बताता चलूँ, जो कि मैंने काफी एक अच्छी website से और काफी अच्छे blog से पड़ी है, कि 2019 या 2020 के अंदर पाकिस्तन जो है अपना एक rocket जो है space में भीजने की त्यारी कर रहा है, अब देखते हैं कि 2019 या 20 के अंदर ये त्यारी मुकमल होती है space station पर ये चीज मुकमल हो जाती है कि नहीं, अगर हो गई तो काफी अच्छी बात है इस region के लिए, पूरे region के लिए अच्छी बात है कि यहाँ पर इस तरह की development हो रही है, मगर फिलहाल तो ऐसी satellite बनाना एक अच्छी बात है क्योंकि बहुत कम budget में एक satellite बनाना वो काम करी हो अच्छा काम करें, ये काफी अच्छी अप्रिशेबल बात है, इस satellite को अब launch किस तरह किया जाएगा, ये का जा रहा है कि China इसे next year जो है पाकिस्तान के लिए launch करेगा space के अंदर, जिसके थूरू जो है पाकिस्तान के space में satellite जो और भी मजूद है, ये पहली satellite नहीं है, पाकि पाकिस्तान की environmental changes के उपर है, तो देख सकते हैं कि पाकिस्तान कितना serious environmental changes के बारे में और अपने minerals को explore करने के बारे में तो ये काफी ज्यादा positive sign है, अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो, आप लोग और कुछ जाना चाहें इस topic के उपर तो मुझे नीचे comment section में ज पुरा लगता है, और कोई भी स्वाल हो नीचे comment section में आप कर सकते हैं, इसी तरह मेरी वीडियो सो देखते रहें, support करते रहें, share करते रहें और like कर दे, और मैं आप लिए इस तरह ही अच्छी वीडियो लाता रहूंगा, thank you for watching, पाकिस्तान जिंदा बाद